Hello everyone, welcome to BioMeMystery. आज हम कवर करने वाले एक नए टॉपिक को, जिसमें हम पढ़ेंगे Basics of Photosynthesis. ऐसा नहीं है कि सारे के सारे बेसिक्स इसी वीडियो में कवर हो रहे हैं। इसमें इस वीडियो में जो सिर्फ हम बात करेंगे एक्सपेरिमेंटल रिलेटेड, जो photosynthesis से रिलेटेड जो भी एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं उनके बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली बात तो ये कि हम जो ह्यूमन बींग्स हैं, हम खुद का खाना खुद से बना सकते हैं क्या? नहीं बना सकते। अगर ऐसा होता तो हम क्या करते, सनलाइट के आगे, सूरज के सामने जाके खड़े होते और हमारे बॉडी में ऑटोमेटिकली फूड बन जाता। हमें कोई इंटेक करने की या फिर मील इंटेक करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। आज राइस और चपाती हम खा रहे होते क्या? नहीं खा रहे होते। और ये जो राइस और चपाती है ये भी कहीं और से आया है, हमने बनाया कैसे? मतलब हमारे बॉडी के अंदर बनता है कि ये सारी चीज़ें नहीं, ये प्लांट से मिलता है हमको, ठीक है। प्लांट्स के पास एबिलिटी है कि खुद का खाना वो खुद से बना सकते हैं, तो उनके पास एक प्रोसेस होती है जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, that is photosynthesis. अब photosynthesis का मीनिंग ही है, फोटो का मतलब ही होता है लाइट, फोटो का मतलब ही क्या होता है, लाइट। लाइट की मदद से हम क्या करते हैं, कुछ ना कुछ सिंथेसाइज करते हैं हमारे प्लांट्स, जिसकी वजह से इनको बोला जाता है photosynthesis प्रोसेस, ठीक है। लाइट की मदद से कुछ ना कुछ सिंथेसाइज कर रहे हो, फूड सिंथेसाइज कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ कि ये सारी जो चीज़ें हैं, आज जो हमारा प्लांट photosynthesis करता है, ये सारी चीज़ें क्या जो पहला इंसान आया होगा सारी की सारी चीज़ें उसको पता होंगी? तो ऐसा नहीं है। पहली बात तो जब पहला इंसान आया था तो उसने क्या किया, एक स्टेप वाइज स्टेप वाइज चीज़ें सीखने स्टार्ट की है। तो एक्सपेरिमेंटल बेस्ड ने क्या किया है, लोगों ने उस प्रोसेस को समझने की कोशिश की है। तो उसी में से जो कुछ साइंटिस्ट थे जिनके बारे में हम आज देखेंगे, ठीक है। तो उसमें से जो फर्स्ट साइंटिस्ट थे जो जिन्होंने 1770 में एक experiment परफॉर्म किया था, ठीक है। अब ये जो साइंटिस्ट थे प्रीस्टले उनका नाम था। अगर मैं बोलूँ कि इन्होंने क्या किया था, तो इन्होंने कैंडल लिया, ठीक है, और साथ ही साथ एक माइस लिया, ठीक है, माइस, कैंडल और एक ग्लास जार। अब क्या किया, माइस और कैंडल जहाँ पे रखे थे वहां पे उन्होंने उनके ऊपर क्या रख दिया, ग्लास जार रख दिया। अब ग्लास जार रखने के बाद कुछ देर बाद जब उन्होंने ऑब्जर्व किया तो क्या हुआ, कैंडल भी बुझ गई और जो माइस था वो भी क्या हो चुका था, डेथ हो चुका था। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इनको जो कैंडल को बर्न होने के लिए ऑक्सीजन लगता है और माइस को जिंदा रहने के लिए भी क्या लगता है, ऑक्सीजन लगता है, और वो ऑक्सीजन उनको नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से क्या हो रहे थे, वो डेथ हो गए उनकी, ठीक है। अगर मैं बोलूँ, फिर उन्होंने क्या किया, वहां पे उसी सेटअप में मिंट प्लांट को ऐड कर दिया। कौन से प्लांट को? मिंट के प्लांट को वहां पे ऐड कर दिया। अब सेम थिंग थी, कैंडल जो जल रही थी और माइस भी वहां पे रख दिया और उसके ऊपर ग्लास जार ढक दिया। अब ढकने के बाद कुछ देर बाद उन्होंने देखा कि जो माइस है वो भी सर्वाइव कर रहा है और कैंडल जी कैंडल है वो भी एक्सटिंग्विश नहीं हुई है, मतलब कैंडल जल रही है। तो उनसे उनको ऑब्जर्वेशन में ये चीज़ पता लगी कि ऑक्सीजन है, वो जो ऑक्सीजन है वो रिलीज कौन करता है, प्लांट करता है, ठीक है।
Photosynthesis की तरफ हम बढ़ रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे किस तरीके से एक्सपेरिमेंटल बेस्ड experiment होते गए और जिनकी वजह से हमको पता चला कि जो O2 है वो रिलीज बाय प्लांट होता है, ये हमको यहाँ पे पता चला। ठीक है, सेम सेटअप, ये जो प्रिस्टली का जो सेटअप था ना, वही सेटअप लेके हमारे जो Jan ingenhousz नाम के एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने 1779 में एक सेम experiment किया। बट जब उन्होंने मिंट प्लांट कैंडल को जो बर्न हो रही थी और माइस को रखा था दिन में, इन्होंने रखा दिन में, तो यही चीज उनको ऑब्जर्व हो रही थी जिस तरीके से प्रिस्टले को ऑब्जर्व हो रही थी। लेकिन वही चीज जब उन्होंने नाइट में की, वही चीज उन्होंने नाइट में की, तो क्या मिला उनको, जो कैंडल है वो भी बुझ चुकी थी और माइस भी क्या हो चुका था, मर चुका था। ठीक है, तो इससे हमको ये समझ में आता है कि डे कंडीशन में ही क्या होता है, ऑक्सीजन रिलीज होता है। डे कंडीशन में ही ऑक्सीजन रिलीज होता है, नाइट कंडीशन में ऑक्सीजन रिलीज नहीं होता है। That means कि लाइट की प्रेजेंस में ही क्या होगा, हमारा ऑक्सीजन रिलीज होगा। ये कंक्लूजन हमारे jan ingenhousz ने दिया था। ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ आगे किसी ने कोई experiment किया था क्या, तो हाँ, इसमें एक थर्ड साइंटिस्ट थे जिनका नाम था जूलियन वॉन साच। ठीक है, जूलियस वॉन साच ने क्या पता किया कि जैसे ही जैसे प्लांट ग्रो हो रहा है तो उसमें ग्लूकोज का अमाउंट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और ठीक है, और उन्होंने पता किया कि जो स्टोर्ड फूड होता है, जो ग्लूकोज को स्टोर किया जाता है वो स्टार्च के फॉर्म में किया जाता है। ठीक है, अगर मैं बात करूं ग्लूकोज मॉलिक्यूल से ही क्या बनता है, ग्लूकोज मॉलिक्यूल का पॉलीमराइजेशन होने के बाद ही क्या बनता है, हमारा स्टार्च मॉलिक्यूल बनता है। और इसी तरीके से जो ग्लूकोज मॉलिक्यूल है एज अ स्टार्च के फॉर्म में हमारे जो प्लांट है उसमें स्टोर होता है, ये हमारे जूलियस वैन सैक्स ने बताया। ठीक है, तो इस तरीके से experiment चल रहे थे। अभी इन्होंने क्या पता किया कि जैसे जैसे ग्रोथ हो रही है उनमें ग्लूकोज का अमाउंट भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। और ये जो ग्लूकोज है ये स्टोर्ड किया जा रहा है हमारे स्टार्च के फॉर्म में, ये उनको पता चला। ठीक है, अब यही साइंटिस्ट थे, इन्होंने मल्टीपल एक्सपेरिमेंट्स किए। जूलियन वॉन सैक्स ने क्या किया, इन्होंने ही शो किया कि कुछ ना कुछ ग्रीन कलर का क्या है सब्सटेंस हमारे प्लांट में प्रेजेंट होता है। आज हम उसे जानते हैं chlorophyll के नाम पे, लेकिन उस समय पे उनको नहीं पता था। उन्होंने कहा कि ये जो ग्रीन कलर का सब्सटेंस है ये प्रेजेंट होता है एक स्पेशल बॉडी में, आज जिसे हम क्लोरोप्लास्ट कहते हैं। क्लोरोप्लास्ट में हमारा chlorophyll प्रेजेंट होता है, दैट इज ग्रीन सब्सटेंस जो जूलियस वॉन साच के मुताबिक था। लेकिन उस समय पे उनको उसका आइडिया नहीं था कि chlorophyll क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट क्या होता है। लेकिन आज हम उसे क्या नाम से जानते हैं, ग्रीन कलर को हम, ग्रीन सब्सटेंस को हम जानते हैं chlorophyll के नाम पे, और जहाँ पे वो स्पेशल बॉडी में लोकेटेड है उसे हम कहते हैं क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, तो इस तरीके से क्या हो रहे थे, experiment रन किए जा रहे थे। ठीक है, अगर मैं बोलूँ in the middle of nineteen century कुछ साइंटिस्ट थे जिन्होंने इक्वेशन निकाला कि किस तरीके से हमारा photosynthesis होता होगा। तो इक्वेशन क्या था, उन्होंने पता किया सिक्स सी ओ टू मॉलिक्यूल जब कंबाइन होते हैं सिक्स वाटर मॉलिक्यूल के साथ in the presence of light, ठीक है, and in the presence of chlorophyll pigment, अब क्या होता है, हमारा एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल फॉर्म होता है और उससे क्या निकलता है, ऑक्सीजन निकलता है, that is the by product. अगर मैं आपसे कहूँ ये इक्वेशन उनको पता चला in the middle of nineteen century. अब आप अगर ऑब्जर्व करोगे ढंग से तो आपको समझ में आ रहा है सी ओ टू में भी ऑक्सीजन है और हमारे वाटर में भी क्या है, ऑक्सीजन है। तो ये जो ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है वो कहाँ से रिलीज हो रहा है, क्या वो सी ओ टू से आ रहा है या फिर क्या वो वाटर से आ रहा है? ये कंफ्यूजन तो सबके मन में था, ठीक है। तो साइंटिस्ट इसी बात के ऊपर वर्क कर रहे थे, उनको लगता था कि सी ओ टू से आ रहा है या एच टू ओ से आ रहा है। तो इस वजह से क्या हो रहा था, जो डिस्कशन है या फिर डिबेट्स हो रही थी, ठीक है। अब यहाँ पे एक साइंटिस्ट है, इन्होंने बताया कि कहाँ से हमारा ऑक्सीजन आ रहा है, किस तरीके से। ये जो साइंटिस्ट थे जिनका नाम था कॉर्नेलियस वैन नील, इन्होंने क्या किया, हमारे जो सल्फर बैक्टीरिया है जिसे हम कीमो ऑटोट्रॉफ्स भी बोल सकते हैं, ये कीमो ऑटोट्रॉफ्स क्या करते हैं, उनका भी हमको पता चला कि ये किस तरीके से अपना फूड बनाते हैं, ठीक है। तो इनमें भी C O two, six C O two लगता है, ट्वेल्व एच टू एस लगता है, ठीक है, C six H twelve O six मतलब इसमें भी क्या बन रहा है, ग्लूकोज बन रहा है, और यहाँ पे क्या हो रहा है, वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो रहा है और सल्फर भी क्या हो रहा है, रिलीज हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो रहा था, उनका एक ऑब्जर्वेशन था। अब आप समझने की कोशिश कीजिए, इन दो रिएक्शन को आप कंपेयर करके देखिए, ये जो ऊपर वाली रिएक्शन है और नीचे वाली रिएक्शन है, इन दोनों को कंपेयर करके देखिएगा तो आपको समझ में आएगा सी ओ टू तो इसमें भी प्रेजेंट है, ठीक है। अब सी ओ टू इसमें भी प्रेजेंट है, अगर सी ओ टू ऑक्सीजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता तो ये सी ओ टू ऑक्सीजन रिलीज करता है यहाँ पे, लेकिन कहीं पे भी हमको ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है क्या यहाँ पे? नहीं। यहाँ पे देखिए एच टू एस है, अगर यहाँ पे एच टू ओ होता तभी क्या हो रहा है, ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है, एच टू एस है, इसलिए क्या हो रहा है, सल्फर रिलीज हो रहा है। मतलब जो सी ओ टू है वहां से हमारा ऑक्सीजन नहीं निकलता है, हमारा ऑक्सीजन जो है वाटर से निकलता है। ये हमारे कॉर्नियस, कॉर्नेलियस वैन नील ने हमको बताया by comparing the sulphur bacteria equation with photosynthetic plants, ठीक है। तो इनके साथ क्या करके इक्वेशन को कंपेयर करके उन्होंने बताया कि वाटर से ही क्या निकलता है, हमारा ऑक्सीजन निकलता है। ये सिर्फ एक कंपैरिजन था, यहाँ पे कोई भी एक एक्सपेरिमेंटल प्रूफ नहीं दिया गया था। तो यहाँ पे एक्सपेरिमेंटल प्रूफ दिया हमारे रूबेन हासिद एंड कामेन नाम के साइंटिस्ट ने। इन्होंने दिया इस बात के ऊपर प्रूफ कि हमारा जो ऑक्सीजन है वो वाटर से ही रिलीज होता है। अब इन्होंने क्या किया, इस ऑक्सीजन को रेडियो लेबलिंग किया, इस ऑक्सीजन को क्या किया, रेडियो लेबलिंग किया। अगर मैं बात करूँ आपको रेडियो लेबलिंग का, अगर हम कॉन्सेप्ट छोड़ दे थोड़ी देर के लिए, अगर सिंपल भाषा में हम समझे, इस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को मैंने क्या किया, कलरफुल कर दिया, ठीक है। अब ये जहाँ कहीं भी जाएगा, ये ऑक्सीजन क-, जहाँ कहीं भी, भी जाएगा, अगर ये यहाँ पे जाता होगा तो यहाँ पे भी कलर शो करेगा, यहाँ पे कलर शो करेगा, और ये यहाँ पे जाता होगा तो यहाँ पे कलर शो करेगा। तो इस तरीके से रेडियो लेबलिंग होती है। अगर मैंने इसको, रेडियो लेबलिंग का मतलब होता है कि इसमें क्या करना, सेम एटॉमिक नंबर रहेगा लेकिन एटॉमिक मास चेंज कर देना इसका। देखिए यहाँ पे जो ऑक्सीजन है बेटा, इसका क्या कर दिया उन्होंने, एटॉमिक मास चेंज कर दिया है, मतलब 16 होना चाहिए, अब क्या है 18 है, ठीक है। और इसका क्या है, 16 ही रहेगा, ठीक है, इस ऑक्सीजन का 16 रहेगा। अब ठीक है, ये रेडियो लेबलिंग हो गया। अब क्या होगा, ये जाएगा इस तरफ, अब जहां कहीं पे भी ये जाएगा वहां पे क्या शो करेगा, रेडियो लेबलिंग शो करेगा। मतलब यहाँ पे क्या मिलेगा हमको, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 18 मिलेगा, ठीक है। 16 की जगह अब क्या हो रहा है, 18 मिल रहा है। मतलब इसको मैंने इनडायरेक्टली अगर मैंने बोल दिया, कलरफुल किया, तो इससे भी हम क्या समझ सकते हैं, इजी वे में थोड़ा सा समझ सकते हैं। रेडियो लेबलिंग का आपको अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो इसमें हमने सिर्फ कलरफुल किया और जहाँ जाएगा वो हमको पता चल जाएगा। तो इस हिसाब से जो आइसोटोप्स, आइसोटोप्स होते हैं, जिसमें क्या होता है एटॉमिक मास का डिफरेंस होता है, दैट इज द कॉन्सेप्ट, वो यूज़ करके हमने क्या पता किया कि कहाँ पे हमारा ऑक्सीजन जा रहा है। अब देखिए उन्होंने क्या करके दिया, एक्सपेरिमेंटल प्रूफ दिया कि जो हमारा क्या है ऑक्सीजन है वो रिलीज होता है with the help of plants. Plant से ही जो ऑक्सीजन आता है वो, प्लांट से ही जो हमारा, सॉरी, जो प्लांट्स में वाटर होता है उससे क्या हमारा ऑक्सीजन रिलीज होता है, ये हमको यहाँ से पता चला, ठीक है। चलिए, थैंक यू वेरी मच।